दोस्तों, English में कैसे कहेंगे आप इस तरह के सेंटेंसेस? रोक सको तो रोक लो, आ सको तो आ जाओ, लूट सको तो लूट लो, सीख सको तो सीख लो। दोस्तों, हम अपने डेली कन्वर्सेशन में इस तरह के सेंटेंसेस का इस्तेमाल करते ही हैं, पर क्या आपको पता है कि इस तरह के सेंटेंसेस को English में कैसे बोले जाते हैं? तो चलिए जानते हैं कि इस तरह के सेंटेंसेस को English में कैसे बोले जाते हैं। दोस्तों, आगे बढ़ने से पहले मैं चाहता हूं कि यदि आप हमारे चैनल पर नए हैं या हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो सबसे पहले आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को भी प्रेस कर लें ताकि आने वाली हर एक वीडियो की नोटिफिकेशन आपको टाइम पर मिलती रहे। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। दोस्तों, इस तरह के सेंटेंसेस को बनाने के लिए आपको सबसे पहले वर्ब के फर्स्ट फॉर्म का इस्तेमाल करना है, फिर if you can का। चलिए एग्जाम्पल से समझते हैं। रोक सको तो रोक लो, stop if you can, stop if you can. आ सको तो आ जाओ, come if you can, come if you can. Next है लूट सको तो लूट लो, loot if you can, loot if you can. Next है सीख सको तो सीख लो, learn if you can, learn if you can. चलिए अब आपको कमेंट करके बताना है कि इसे English में कैसे कहेंगे। भाग सको तो भाग जाओ। दूसरा है लड़ सको तो लड़ लो। वीडियो अच्छी लगी हो तो इसे लाइक करें, शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you very much for watching this video.